Welcome to Prince Fantasy Expert. दोस्तों आ चुका है वर्ल्ड कप का एक और बड़ा मैच जो खेला जाएगा मेजबान यूएसए वर्सेस पाकिस्तान के बीच। और इसमें आप देख सकते हैं एक करोड़ का फर्स्ट प्राइज है। हमारा भी यही सपना है कि आप ग्रैंड लीग जीतो, हम भी ग्रैंड लीग जीतें, क्योंकि यहाँ पर सभी लोग आते हैं ग्रैंड लीग जीतने के लिए। दो लीग हैं, एक उनसठ वाली इसमें भी एक करोड़ और उनचास वाली इसमें भी एक करोड़ है, लेकिन इसमें कुछ अलग है। उनसठ वाली अगर आप लीग खेलते हो इसमें थोड़ा अलग है, क्या अलग है वो आप समझ लीजिए। फर्स्ट रैंक पर एक करोड़ है, सेकंड पर दस लाख है और थर्ड पर जो है छः लाख है। लेकिन अगर आप इक्यावन रैंक तक भी आते हो, अगर आप इक्यावन रैंक तक भी आते हो तो भी आपके लिए एक लाख रुपए यहाँ पर मिलेंगे। इसीलिए ये कॉन्टेस्ट अहम है। अगर इसमें आपकी रुचि है और जीतना चाहते हो तो ये वीडियो आप पूरा देख लेना, क्योंकि ग्रैंड लीग वाली टीम, तीन टीम मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। अगर आप बेस्ट ग्रैंड लीग की टीम बिल्कुल फ्री चाहते हो तो आ जाओ हमारे टेलीग्राम पर, यह हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो की करते हैं शुरुआत। दोस्तों अगर हम बात करें वेन्यू की, ये जो मैच है दोस्तों ये ग्रैंड प्रेरी क्रिकेट स्टेडियम डलास में खेला जाएगा। और यहाँ की पिच रिपोर्ट की अगर हम बात करें तो एक बैलेंस पिच है, जहाँ पर गेंदबाजों को भी और बल्लेबाजों को भी मदद मिलेगी और पेसर्स को यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा मदद मिलने की संभावना है। मैच के कुछ स्टेट्स की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं यूएसए ने अपने पिछले पांच मैचों में सिर्फ एक हारा है, चार मुकाबले जीते हैं। और पाकिस्तान ने पिछले पांच मुकाबलों में सिर्फ दो जीते हैं, तीन हारे हैं। यानी कि यूएसए की टीम कम नहीं है, बिल्कुल पाकिस्तान को टक्कर देने वाली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पेसर्स को यहाँ पर मदद मिलेगी और ये एक बैलेंस पिच है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर पिछले पांच टी ट्वेंटी मैचों में दस विकेट गिरी है, सात यहाँ पर पेसर्स ने और तीन स्पिनर्स ने ली है। इसका मतलब है कि पेसर्स को यहाँ पर ज्यादा मदद मिलने की संभावना है। बात कर ले दोस्तों आपको टीम किस तरह से बनानी है। दोस्तों आपको टीम बनाने के लिए आप सोच रहे होंगे कि मैं पाकिस्तान पर ज़्यादा दाव लगा दूं ताकि मैं जीत जाऊं, लेकिन ऐसा नहीं है। पिछले मैच में हमने देखा कि एंड्रू गोज ने बहुत तगड़ी पारी खेली थी, इसलिए इनका सिलेक्शन परसेंट बढ़ चुका है। और ए जोनस ने बहुत तगड़ी पारी खेली थी, इसलिए इनका सिलेक्शन परसेंटेज बढ़ चुका है। लेकिन मैं आपके लिए बता दूं कि यहाँ पर आप पाकिस्तान और अमेरिका दोनों को आप अच्छे तरीके से पिक करके टीम बना सकते हो। जैसे विकेट कीपर्स में हमारे पास रिजवान है, मोनांक पटेल है, गोज है। सब क्या करेंगे, रिजवान और गोज को लेकर जाएंगे। मैं कहता हूं कि आप किसी टीम में गोज को हटाकर मोनांक पटेल के साथ भी जा सकते हो, ये आप ट्रिक अपना सकते हो। और बैटर्स में आप पूरी जो है तिरासी परसेंट लोग कहाँ जाएंगे, जोनस के साथ जाने वाले। मैं कहता हूं कि आप जोनस को हटाकर रिस्क लो, क्योंकि हर मैच में हर खिलाड़ी नहीं चलता है। और पाकिस्तान का बॉलिंग जो अटैक है वो काफ़ी तगड़ा है, इसलिए मुझे नहीं लगता है कि जोनस वोनस हर चल पाएंगे।
ये चल भी सकते हैं, बैटर्स है, लेकिन ज़्यादा चांस नहीं है। इसलिए आप जैसे बाबर आजम का सिलेक्शन परसेंटेज ज़्यादा है, किसी टीम इनको छोड़ो, फ़खर जमान के साथ चले जाओ। और जैसे पिछले मैच में एन कुमार नहीं चल पाए थे, इनको आप ट्राई कर सकते हो। तो इस तरीके से आपको टीम बनानी है। कोरी एंडरसन का सिलेक्शन परसेंटेज ज़्यादा है, एस टेलर का ज़्यादा है, तो इनमें से किसी एक को छोड़कर एस वन के साथ आप जा सकते हो। वहीं बॉलर्स में पूरी दुनिया शाहीन अफरीदी के साथ जाएगी, नसीम शाह के साथ जाएगी और यहाँ पर हैरिस रऊफ के साथ जाने वाली है। तो इन सारे स्टेट्स को देखकर मैंने जो आपके लिए टीम बनाई है, चलिए उन टीमों पर हम नज़र डालते हैं कि किस तरीके से हमने बनाई है। दोस्तों ये मेरी पहली टीम है जो मैंने थोड़ी सेफ टीम बनाई है। विकेट कीपर्स में रिजवान और गोज को लिया है और मैंने बैटर्स में बाबर आजम, फ़खर जमान, जोनस को भी लिया है। ऑलराउंडर्स में Corey Anderson, S Taylor, Shadab Khan को लिया है। बॉलर्स में शाहीन अफरीदी, नसीम शाह, हैरिस रऊफ को लिया है। इसमें मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन बॉलर्स को बनाया है। Captain Shaheen Afridi, vice captain Haris Rauf. ये है मेरा पहला कॉम्बिनेशन। दूसरे कॉम्बिनेशन दोस्तों मैंने गोज को छोड़ दिया, सिर्फ रिजवान को लिया है। और बैटर्स मैंने बाबर आजम को लिया है, फ़खर जमान को छोड़कर जोनस को लिया है। ऑलराउंडर्स मैंने तीन ऑलराउंडर तो मैंने यहाँ पर यूएसए के लिए है, एक शादाब को लिया है। बॉलर्स मैंने एक खान को लिया है, हैरिस रऊफ, शाहीन अफरीदी, मोहम्मद आमिर अगर खेलते हैं तो मोहम्मद आमिर को लूँगा, अगर मोहम्मद आमिर नहीं खेलते हैं तो नसीम शाह के साथ मैं जा सकता हूँ। इसमें कैप्टन बाबर को बनाया है, वाइस कैप्टन मैंने शादाब को बनाया है। यह है मेरा दूसरा कॉम्बिनेशन। तीसरे कॉम्बिनेशन में भी मैंने दोस्तों एक बड़ा रिस्क लेते हुए यहाँ पर रिजवान को छोड़कर सिर्फ मोनांक पटेल को लिया है, गोज और रिजवान को छोड़ दिया है। बैटर्स मैंने सबको छोड़कर बाबर आजम, फ़खर जमान को लिया है। ऑलराउंडर्स में Corey Anderson, S Taylor, Iftikhar को भी ले लिया है, शादाब को भी ले लिया है। बॉलर्स मैंने एच सिंह को लिया है और शाहीन अफरीदी को लिया है, नेत्रवाल को लिया है और मैंने यहाँ पर नसीम शाह को लिया है। Captain Fakhar Zaman, vice captain Corey Anderson को बनाया है। यह है मेरा तीसरा कॉम्बिनेशन। अगर प्लेइंग इलेवन में कोई भी चेंज होता है तो हमारी जो फ्री टीम आपको मिलेंगी वो हमारे टेलीग्राम पर मिलेंगी। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उसे जरूर ज्वाइन कर लें। बाय the way video आपको कैसी लगी कमेंट जरूर करें। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब।